नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों बात करने वाला हूं आज UPSSSC की भर्तियों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के संबंध में, और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। और सबसे पहले बात कर लेता हूं जो आपने प्रश्न पूछे हैं उनके जवाब को लेकर। देखिए पहला कमेंट है इनका और ये कहते हैं, many YouTubers are telling that lower is not coming through PAT 2022, please confirm about lower exam. यानी कि इनका कहना यह है कि लोअर की जो भर्ती है वो पैट 2022 से नहीं आ रही है। देखिए आपको बता दूं, आपको मैंने पहले बताया था कि लोअर की भर्ती पैट 2022 से भी आएगी और 2023 से भी आएगी, ठीक है। लोअर का एक छोटा विज्ञापन आपको मिलेगा पैट 2022 से देखने के लिए, है ना। ज़्यादा बड़ी वो भर्ती नहीं होगी क्योंकि ये चुनावी वर्ष है और 2024 में चुनाव है। इसी को देखते हुए इनका पूरा प्रयास ये होगा कि एक भर्ती लोअर की इस पैट से भी निकाल दी जाए, पैट 2022 से, ठीक है। अगला पॉइंट है इनका कि लोअर के बारे में अपडेट दीजिए रिगार्डिंग पोस्ट डिटेल्स। देखिए लोअर की जो वैकेंसी होती है इसमें बहुत ही अच्छी अच्छी पोस्ट होती हैं। जैसे आपकी बात करूं ईओ की पोस्ट, अधिशासी अधिकारी होता है, सप्लाई इंस्पेक्टर की पोस्ट है ना, सहायक चकबंदी अधिकारी की पोस्ट है ना, और तुम्हारा इसमें आपका होता है रेवेन्यू इंस्पेक्टर की पोस्ट, ठीक है, आबकारी इंस्पेक्टर की पोस्ट, यानी कि बहुत सारी पोस्टें इसमें होती हैं। और एक आपका होता है डब्ल्यू एम आई की post, weight and measurement inspector की पोस्ट, है ना। तो काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट लोअर में रहती हैं और इस बार भी आपको लगभग सारी पोस्ट देखने को मिलने वाली हैं। अगला कमेंट है, ये भाई बिल्कुल सही बोल रहे हैं, UPSSSC के भरोसे बिल्कुल ना रहें, UPSSSC मेरी ज़िंदगी ख़राब कर चुका है। देखिए इनका कहना है कि UPSSSC के भरोसे ना रहें। मैं कहना चाहता हूं कि एक एग्ज़ाम के भरोसे आप ना बैठें। मेरी बात याद रखना कि चाहे आपका कितना भी अच्छा स्कोर हो, कभी भी एक एग्ज़ाम को लेकर बिल्कुल ना बैठे रहें। एक एग्ज़ाम को देने के बाद पूरे जी जान से अगली परीक्षा की तैयारी में जुट जाएं। कभी भी एक रिजल्ट का इंतज़ार ना करें, क्योंकि भैया समय बहुत लगता है और अगर कुछ ऊंच नीच हो जाती है तो फिर उसके ज़िम्मेदार फिर आप ही होते हैं। इसलिए कभी भी आपने एग्ज़ाम दे दिया तो खाली ना बैठें, लगातार अगले एग्ज़ाम में एकदम जुट जाएं और लगातार तैयारी को धार देते रहें। देखिए अगला कमेंट है, 227 नंबर है इनके, 27 की पहली शिफ्ट में, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन सेफ हूँ कि नहीं सर? देखिए जो भी आपका नाम है, आपको बता दूं आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। 227, 227 नंबर स्कोर बहुत ज़बरदस्त है, चाहे आप किसी भी शिफ्ट में हो, ठीक है, आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा, मेरी बात आप याद रखना, ठीक है। अगला कमेंट लेते हैं। अगला कमेंट दोस्तों है इनका, भाई यार बस आपका कट ऑफ एक सौ पचानवे सही हो जाए तो पहले महीने की सैलरी तुम्हारे अकाउंट में। देखिए कट ऑफ को लेकर आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, कट ऑफ आपका इसी के इर्द गिर्द घूमेगा और इससे कम ही रहेगा, ज़्यादा बिल्कुल नहीं होगा। रही बात सैलरी की, तो आपकी सैलरी <laughs> लेकर मैं क्या करूँगा, ठीक है। बाकी मेरी दुआ यही है कि आपका सिलेक्शन हो। देखिए अगला कमेंट है, श्रीमान जी पहले तो आप ट्रिपल सी किस डेट तक मान्य होगा ये बताइए, राजकुमार जी कहते हैं। देखिए 29 जून 2018 के पहले का आपके पास ट्रिपल सी होना चाहिए, अगर उसके बाद का है तो बिल्कुल भी मान्य नहीं होगा। अगला कमेंट है रुद्र प्रताप जी का, ये कहते हैं कंबाइंड टेक्निकल का रिजल्ट कब तक आएगा? तो भैया कंबाइंड का रिजल्ट आपका नवंबर में आपको देखने को मिल जाएगा। सर मुझे तो लगता है आप ही वो UPSSSC सरकारी कर्मचारी हैं। देखिए इस बारे में मेरी कोई टिप्पणी नहीं कर सकता मैं, सॉरी माफ़ कीजिए। अगला कमेंट है वीडियो 227 है, हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और बता भी दिया मैंने कि इतना स्कोर बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। भाई फॉरेस्ट गार्ड का फाइनल कट ऑफ बता दो। देखिए इसको लेकर अभी मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया है, बाकी वीडियो बनाऊंगा इसको लेकर मैं। अभी इसका ज़रा मेडिकल हो जाने दीजिए, उसके बाद फॉरेस्ट गार्ड का अंतिम कट ऑफ को लेकर वीडियो मैं लाऊंगा। देखिए अगला कमेंट है गौरव जी का, ये कहते हैं भैया जी UPSSSC से फार्मासिस्ट विज्ञापन किस पैट से आएगा? देखिए फार्मासिस्ट के विज्ञापन को लेकर मैंने जानकारी निकालने का प्रयास किया तो जानकारी यही मिली है कि पैट 2022 से इसका विज्ञापन नहीं आएगा, ठीक है ना। तो इसके विज्ञापन को लेकर आप जो है उम्मीद ना लगाएं, इसका विज्ञापन फार्मासिस्ट का पैट 2023 से आएगा। बाकी जब भी आएगा आपको बता दूंगा। बाकी फ़िलहाल आज की डेट में इतना कन्फर्म है कि पैट 2022 से इसका विज्ञापन नहीं आने वाला, ठीक है। अगला कमेंट, वीडियो रिजल्ट के बारे में कुछ बताइए। जिस हिसाब से UPSSSC वीडियो परिणाम पर काम कर रहा है तो यही लगता है कि आपका नवंबर लास्ट में आपको परिणाम देखने को मिल जाना चाहिए। बिल्कुल निश्चिंत रहें, पॉजिटिव रहें, आपकी भर्ती एकदम सेफ है और सब कुछ इसमें क्लियर है, कोई कोर्ट केस नहीं है और ना ही UPSSSC इस भर्ती को लेट करने के मूड में है, ठीक है। तो आपको नवंबर लास्ट तक इसका परिणाम देखने को मिल जाएगा। अगला कमेंट है लेखपाल भर्ती को लेकर कमेंट है इनका कि 78.75 ओबीसी फाइनल होगा। देखिए मेरे हिसाब से फाइनल आपका हो जाना चाहिए, क्योंकि आपको मैंने बताया है 78 और 79 जनरल का अंतिम कट ऑफ रहेगा, तो आपका ओबीसी में है 78.75, यानी कि आप 3 नंबर ऊपर है मेरिट से, तो मेरे हिसाब से आपका अंतिम सिलेक्शन हो जाना चाहिए। अगला कमेंट है जनरल 78 एनी चांस। भैया आप बाउंड्री पे हैं, ठीक है, मैंने बोला है 78 और 79, ठीक है, आप बाउंड्री पे हैं।
अगला कमेंट है, रिजल्ट डेट कंफर्म कौन से है बताओ, रिजल्ट नवंबर लास्ट और डीवी भी नवंबर लास्ट। देखिए रिजल्ट आपका नवंबर लास्ट में आ जाएगा और आपका डीवी जो है उसके 15 से 20 दिन बाद शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगला कमेंट लेते हैं, मुख्य सेविका का फाइनल कट ऑफ कितना हो सकता है, शिवम अवस्थी जी कहते, शिवानी अवस्थी जी कहते हैं। देखिए मुख्य सेविका का जो अंतिम कट ऑफ है वो आपको मैंने बता दिया 57 से 60 है ना, और ये कट ऑफ मैंने एग्जाम होने के 3 दिन बाद बता दिया था और मेरा आप कट ऑफ देख सकते हैं 57 से 60 के बीच में आपका मुख्य सेविका भर्ती का अंतिम कट ऑफ रहेगा और इसकी रिवाइज्ड की भी आपको नवंबर में देखने को मिल जाएगी, ठीक है शिवानी जी। अगला कमेंट लेते हैं पंकज जी का, ये कहते हैं आपने पहले कहा था 79 में पॉइंट नहीं लगेगा, अगर 79.75 गई तो अब कह रही हैं कि 79 पॉइंट, देखिए चिंता मत कीजिए, आपका पॉइंट नहीं लगेगा, 79 मैक्सिमम होगा, इससे पॉइंट दो पाँच भी ऊपर नहीं जाएगा, आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए। अगला कमेंट है, जूनियर असिस्टेंट का कब आएगा, इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा भैया, अभी इसकी रिवाइज्ड आंसर की जारी होगी नवंबर में, ठीक है, और उसके बाद आपका इसका परिणाम आपको देखने को मिलेगा दिसंबर लास्ट में, ठीक है ना, दिसंबर लास्ट तक ही आप जो है उम्मीद करें। अगला कमेंट है, सर मेरा vdo reexam में 86 क्वेश्चन है, 26 की सेकंड शिफ्ट में, फीमेल, क्या चांस है? बिल्कुल चांस है, बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, इस शिफ्ट में आपका है और वो भी फीमेल है तो बहुत बढ़िया चांस है आपका वीडियो बनने का, ठीक है। अगला कमेंट है, लेखपाल के लिए सर मेरे ओबीसी में 77.25 है, क्या मेरा फाइनल हो पाएगा? भैया चांस बिल्कुल है आपके, लेकिन आपका बाउंड्री पे है, 100% पर नहीं कह सकता, ठीक है। अगला कमेंट लेते हैं वंदना पांडे जी का, ये कहती हैं सर गर्ल्स की भी एक सौ पचानवे है, मेरे नंबर 138 मार्क्स हैं 26 सेकंड में, तो क्या मेरा होगा? देखिए आपका होना, अ, नहीं हो पाएगा, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि 138 नंबर बहुत कम है, ठीक है, इतने पे कोई उम्मीद नहीं है। अगला कमेंट लेते हैं, दुनिया का सबसे भ्रष्ट आयोग है, विवेक त्रिपाठी जी कहते हैं। देखिए UPSSSC का जो पहले हाल था उसमें काफ़ी सुधार हुआ है, मानते हैं पहले ऐसा था, लेकिन आज की डेट में UPSSSC में काफ़ी सुधार है, ये आप माने या ना माने, ठीक है। जेन्युइन लोगों को नौकरी मिल रही है वाकई में, है ना। ये बात मेरी आप याद रखना, ये बात मैं केवल UPSSSC की तारीफ करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, जेन्युइन बात बोल रहा हूँ कि जेन्युइन जो बंदे हैं ना, जेन्युइन जो छात्र और छात्राएं हैं, उनको जॉब मिल रही है UPSSSC में, और जिनको नहीं मिल रही है वो वाकई में उस लेवल तक नहीं पहुंच पा रही हैं जितना लेवल सिलेक्शन पाने के लिए चाहिए। ये बात बिल्कुल सत्य है और इस बात को आप बिल्कुल गांठ बांध लीजिए, आप उस लेवल तक नहीं पहुंच पा रहे हो कि जहां आपका सिलेक्शन होना चाहिए। और वाकई में UPSSSC में जेन्युइन जो छात्र छात्राएं हैं वो जॉब ले रही हैं, जो रियल बात है वो बता रहा हूँ आपको मैं।
डीवी का रिजल्ट तो नवंबर में आएगा, परंतु रिजल्ट कब आएगा इसका देखिए मैंने बता दिया, डीवी का रिजल्ट आपका जो है नवंबर लास्ट में आ जाएगा वीडियो का। अगला कमेंट है, सर आप सबकी उम्मीद है कम से कम आपके द्वारा हमेशा प्रयत्न करके कुछ खबर तो बताते हैं। बिल्कुल मेरा काम है आपको पॉजिटिव जानकारी देना और आपको सही जानकारी देना, बिल्कुल वही दूंगा, कभी भी आपको भ्रमित नहीं किया जाएगा। अगला कमेंट है, छब्बीस की पहली शिफ्ट में दो दस नंबर हैं, बहुत बढ़िया स्कोर है, आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपका हो जाएगा और बहुत आराम से आपका सिलेक्शन होगा वीडियो में, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं फॉरेस्ट गार्ड के मेडिकल को लेकर। तो फॉरेस्ट गार्ड के मेडिकल का जो नोटिस है आपको हर हाल में नवंबर में देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल तैयार रहिए और उम्मीद है नवंबर लास्ट में आपका मेडिकल शुरू हो जाएगा। रही बात वन दरोगा फिजिकल को लेकर, तो वन दरोगा भर्ती का फिजिकल का नोटिस भी आपको नवंबर में देखने को मिल जाएगा। मैंने आपको बताया था कि पैट एग्जाम होते ही UPSSSC एक साथ बहुत सारी भर्तियों पर समांतर रूप से काम करेगा और काफ़ी नोटिस और काफ़ी परिणाम आपको नवंबर में देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। और वन दरोगा भर्ती का जो फिजिकल है वो आपका दिसंबर में कंडक्ट करा लिया जाएगा, नवंबर में नोटिस, दिसंबर में फिजिकल, ठीक है दोस्तों। रही बात लेखपाल के अंतिम परिणाम को लेकर, तो लेखपाल का अंतिम परिणाम जो है दिसंबर लास्ट तक ही UPSSSC दे देगा, इससे अधिक लेट नहीं होगा, ठीक है। दिसंबर लास्ट में UPSSSC की तैयारी पूरी है कि इसका परिणाम जारी कर दिया जाए, अंतिम परिणाम। मंडी इंस्पेक्टर का जो अंतिम परिणाम है वो आपको नवंबर में देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल तैयार रहिए, इसको लेकर बिल्कुल पॉजिटिव न्यूज़ है, बच्चे इसमें बहुत कम है और नवंबर में इसका अंतिम परिणाम UPSSSC की देने की पूरी तैयारी है। फिलहाल UPSSSC काम में थोड़ा स्लो है क्योंकि पैट परीक्षा है, पैट होते ही बिल्कुल धमाका होगा और आपके परिणाम बहुत तेज़ी के साथ जारी होंगे, ये बात मेरी याद रखना, ठीक है दोस्तों। चाहे वो एएसओ का रिजल्ट हो या आपका मंडी का रिजल्ट हो, ये आपको नवंबर में मिल जाएंगे, ठीक है। रही बात पैट की परीक्षा को लेकर, तो पैट परीक्षा का जो रिजल्ट है वो आपको मिल जाएगा जनवरी में, ठीक है ना, क्योंकि 24 जनवरी लास्ट डेट है पैट 2022 की, है ना, 24 जनवरी तक वो वैलिड है और उसके बाद जो फॉर्म आएंगे वो पैट 2023 वाले से आएंगे। और मेरी बात याद रखना कि जनवरी में 24 से पहले पहले ही आपको पैट 2023 का परिणाम देखने को मिल जाएगा। रही बात जेए की रिवाइज की को लेकर, नवंबर में मिल जाएगी आपको। और ऑडिटर की जो परीक्षा है ये आपके दिसंबर में संभावित है, मेरी बात बिल्कुल गांठ बांध लीजिए, नवंबर में इसकी एग्जाम डेट आ जाएगी और दिसंबर में इसकी परीक्षा जो है कंडक्ट करा ली जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गई आज की वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।